प्राइम मिनिस्टर narendra modi की लीडरशिप के अंडर सेंट्रल गवर्नमेंट ने 17 सितंबर को पावर में थर्ड सक्सेसिव टर्म में रहने के अपने 100 डेज पूरे किए, जिस दिन पीएम मोदी अपना सेवेंटी फोर्थ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं। 2014 और 2019 के कंपेयर रिड्यूस मेजोरिटी के साथ गवर्नमेंट फॉर्म करने के बाद और जनता दल यूनाइटेड और तेलुगु देशम पार्टी जैसे अलाइस पर डिपेंडेंट होने के बाद bjp ने पहले 100 दिनों में कुछ सिग्निफिकेंट मेजर्स अनाउंस किए हैं। bjp लेड nda government ने ऑफिस के फर्स्ट 100 डेज में 3 लाख करोड़ के Infrastructure प्रोजेक्ट को अप्रूव किया, जिनमें 25,000 अनकनेक्टेड विलेजेस को रोड नेटवर्क से लिंक करना और महाराष्ट्र के वधावन में एक मेगा पोर्ट बिल्ड करना शामिल है। Infrastructure के अलावा गवर्नमेंट का फोकस एग्रीकल्चर में खरीफ क्रॉप्स के लिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस इंक्रीज करना, अनियन और बासमती राइस पर मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस रिमूव करना, क्रूड पाम, सोयाबीन और सनफ्लावर ऑयल के इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाने पर भी रहा है। Modi government का फोकस पॉलिसी फ्रंट पर स्टेबिलिटी प्रोवाइड करने पर रहा है, जिसमें ओरिजिनल कॉन्सेप्ट को डाइल्यूट किए बिना शुरुआती प्रॉब्लम को रिमूव करने के लिए सर्टेन चेंजेस अडॉप्ट करने के लिए फ्लेक्सिबल अप्रोच अपनाया गया है। इसका एक एग्जाम्पल गुड्स और सर्विस टैक्स है, जिसमें फ्रिक्शन को रिड्यूस करने के लिए 140 चेंजेस किए गए हैं। गवर्नमेंट ने महाराष्ट्र में वधावन मेगा प्रोजेक्ट को 76,200 करोड़ रुपए अप्रूव किए हैं, जो वर्ल्ड के टॉप 10 पोर्ट्स में से एक होगा। Prime minister rural road scheme 4 के अंडर 49,000 करोड़ रुपीस के सेंट्रल असिस्टेंस के साथ 25,000 अनकनेक्टेड विलेजेस को कनेक्ट करने के लिए 62,500 किलोमीटर रोड्स और ब्रिजेस के कंस्ट्रक्शन और अपग्रेडेशन ग्रांट करने के लिए अप्रूवल दिए गए हैं। इनमें से कई गांवों की पॉपुलेशन 100 से भी कम है। गवर्नमेंट ने 50,600 करोड़ रुपए के इन्वेस्टमेंट के साथ इंडिया के रोड नेटवर्क को मजबूत करने को भी मंजूरी दी है, जिसमें 936 किलोमीटर तक फैले 8 national high speed road corridor project को भी अप्रूव किया गया है। मोदी ने लद्दाख को हिमाचल प्रदेश से कनेक्ट करने के लिए शिंकुला टनल की शुरुआत को मार्क करने के लिए फर्स्ट ब्लास्ट भी किया। गवर्नमेंट ने फास्ट और कन्वीनियंट ट्रैवल के लिए 8 न्यू रेलवे लाइन प्रोजेक्ट्स को भी अप्रूव किया है, जिससे 44.2 मिलियन ह्यूमन डेज एम्प्लॉयमेंट जनरेट होंगे। नेशनल लेवल कमेटी द्वारा prepare new national cooperative policies का ड्राफ्ट प्रिपेयर कर लिया गया है और उसे फाइनलाइज किया जा रहा है। गवर्नमेंट ने एग्रीश्योर नाम से एक न्यू फंड भी लॉन्च किया है, जिसका एम एग्रीकल्चर सेक्टर में रिवॉल्यूशन लाना और स्टार्टअप और रूरल एंटरप्राइजेस को सपोर्ट करना है।